नमस्कार, Aaj Ki Baat में आपका स्वागत है। लोकसभा चुनाव में पहले फेज की पोलिंग में अब सिर्फ साठ घंटे का वक्त बचा है। पहले फेज के लिए कैंपेन कल शाम को खत्म हो जाएगा, इसलिए जिन 102 सीटों पर 19 अप्रैल को वोट डाले जाने हैं, उन सीटों पर प्रचार में सभी पार्टियों ने पूरी ताकत झोंक दी। आज नरेंद्र मोदी, अमित शाह, जे पी नड्डा, योगी आदित्यनाथ, प्रियंका गांधी, राहुल गांधी, ममता बनर्जी, तेजस्वी यादव से लेकर संजय सिंह तक सभी पार्टियों के बड़े-बड़े नेताओं ने रैलियां की। मोदी ने आज पब्लिक मीटिंग्स में विरोधी दलों के नेताओं द्वारा लगाए गए आरोपों का करारा जवाब दिया। मोदी विरोधी मोर्चे के नेता कह रहे हैं कि मोदी फिर जीते तो संविधान बदल देंगे, फिर से bjp की सरकार बनी तो आरक्षण खत्म कर देंगे। मोदी करप्शन के खिलाफ नहीं है, करप्शन के केसेस का डर दिखाकर दूसरी पार्टियों को तोड़ने का काम करते हैं। आज नरेंद्र मोदी ने इन मुद्दों पर सीधा-सीधा, साफ-साफ जवाब दिया। मोदी ने कहा, वो तो क्या, bjp तो क्या, बाबा साहब अंबेडकर का संविधान अब तो खुद बाबा साहब भी नहीं बदल सकते। मोदी ने कहा कि संविधान पिछड़े, दलित और आदिवासियों के हकों का रक्षा कवच है। संविधान देश की प्रगति की गाइडिंग फोर्स है। संविधान के साथ खिलवाड़ तो कांग्रेस ने किया, bjp ऐसा कभी नहीं करेगी। मैं मोदी की बात आपको सुनवाऊंगा और यह भी बताऊंगा कि विरोधी दलों के किन-किन नेताओं ने मोदी पर संविधान को खत्म करने की साजिश का इल्जाम लगाया और जब मोदी ने परिवारवाद, भ्रष्टाचार और सनातन के अपमान के मुद्दे उठाए, इन पर विरोधियों को घेरा, तो ऑपोजिशन लीडर्स ने क्या जवाब दिया। मैं आपको मोदी की बात सुनवाऊं, विरोधी दलों के नेताओं के जवाब सुनवाऊं और कैंपेन के रंग आपको दिखाऊं। इससे पहले आपको बता देता हूं कि देश में जनता का मूड क्या है, इलेक्शन का जो कैंपेन हो रहा है उसका जनता के मन पर क्या असर पड़ रहा है, लोग किसकी बात पर यकीन कर रहे हैं, लोगों के मन में क्या है, इसके फिगर्स मेरे पास आ चुके हैं। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि पोलिंग से पहले इंडिया टीवी सीएनएक्स का आखिरी और Final Opinion Poll क्या इशारा कर रहा है। इस चुनाव में लोगों के मन में सबसे बड़ा सवाल है, क्या एनडीए का 400 पार का नारा हकीकत में बदल पाएगा? क्या एनडीए को वाकई में 400 से ज्यादा सीटें मिलेंगी? तो ओपिनियन पोल का जो नतीजा आया है वो bjp के नेताओं के हल्का सा झटका हो सकता है, क्योंकि इंडिया टीवी और सीएनएक्स पोल के मुताबिक तीसरी बार मोदी सरकार बनकर रहेगी। 2019 के मुकाबले एनडीए को 60 सीटें ज्यादा मिलेंगी, लेकिन 400 का आंकड़ा पार नहीं होगा। हमारे ओपिनियन पोल के मुताबिक एनडीए का कांटा तीन सौ तिरानवे सीटों पर अटक सकता है।
एनडीए को 400 के टारगेट से सात सीटें कम, यानी 393 सीटें मिल सकती हैं, जबकि इंडिया अलायंस 100 का आंकड़ा पूरा नहीं कर पाएगा। इंडिया अलायंस को कुल तिरानवे सीटें मिल पाएंगी, जबकि इक्यावन सीटें अन्य पार्टियों के खाते में जा सकती हैं। अब आपको यह भी बता दूं कि bjp और कांग्रेस को अपने दम पर कितनी कितनी सीटें मिलेंगी। India TV CNX opinion poll के मुताबिक bjp अपने दम पर अकेले इस बार तीन सौ तिरतालीस, थ्री फोर्टी थ्री सीटें जीत सकती है। इसका मतलब मोदी का जादू पूरे देश में चल रहा है। मोदी पर देश के लोगों का यकीन बढ़ गया है। bjp को पिछले चुनाव के मुकाबले 40 सीटें ज्यादा मिल सकती हैं। 2019 में bjp को 303 सीटें मिली थी, जो इस बार बढ़कर 343 हो सकती है। दूसरी तरफ कांग्रेस की सीटें इस बार कुछ और घट जाएंगी। कांग्रेस को सिर्फ 40 सीटें मिलती दिखाई दे रही हैं, यानी bjp अपना अब तक का बेस्ट परफॉर्मेंस करेगी और कांग्रेस इतिहास का सबसे वर्स्ट परफॉर्मेंस इस ओपिनियन पोल के मुताबिक करने जा रही है। राज्यों की स्थिति देख लेते हैं, संक्षेप में आपको बताऊंगा। यूपी में सबसे ज्यादा 80 सीटें हैं। हमारे ओपिनियन पोल के मुताबिक यूपी में भगवा लहराएगा। यूपी की 80 में से छिहत्तर, 80 में से 76 सीटें एनडीए के खाते में जा सकती हैं, जबकि इंडिया अलायंस को सिर्फ 4 सीटें मिलेंगी और ये चारों सीटें समाजवादी पार्टी को मिलती हुई दिखाई दे रही हैं। ओपिनियन पोल के मुताबिक यूपी में इस बार कांग्रेस का खाता खोलना मुश्किल होगा। अमेठी सीट कांग्रेस ने पिछली बार गंवाई थी और इस बार ओपिनियन पोल कहता है कि रायबरेली की सीट भी हाथ से छिन सकती है। सीटों की संख्या के लिहाज से यूपी के बाद महाराष्ट्र का नंबर आता है। महाराष्ट्र में लोकसभा की 48 सीटें हैं। इंडिया टीवी सीएनएक्स के ओपिनियन पोल के मुताबिक महाराष्ट्र में एनडीए को 48 में से उनतालीस सीटें मिलने की उम्मीद है। इनमें से उनतीस सीटें तो अकेले bjp जीत सकती है, जबकि महाविकास आघाड़ी को 9 सीटें मिल सकती हैं और इसमें सबसे बड़ा हिस्सा उद्धव ठाकरे की शिवसेना का होगा। महाविकास आघाड़ी जो 9 सीटें जीतता दिखाई दे रहा है, उसमें 7 सीटें अकेले उद्धव की पार्टी के खाते में जा सकती हैं। 42 सीटों वाले पश्चिम बंगाल में इस बार bjp बड़ा उलटफेर कर सकती है। हमारे ओपिनियन पोल के मुताबिक इस बार बंगाल में bjp सबसे बड़ी पार्टी बन सकती है। बंगाल में bjp को 42 में से 23 सीटें मिल सकती हैं, जबकि 2019 के चुनाव में यहां bjp ने 18 सीटें जीती थी।
अब तक बंगाल में एक छत्र राज करने वाली ममता की पार्टी तृणमूल कांग्रेस को 19 सीटों से ही संतोष करना पड़ सकता है। पिछले इलेक्शन में तृणमूल कांग्रेस ने 22 सीटें जीती थी। कांग्रेस को पिछले इलेक्शन में दो सीटें मिली थी, लेकिन इस बार बंगाल में कांग्रेस का खाता खुलना मुश्किल लग रहा है। बंगाल में तो bjp को फायदा हो रहा है, लेकिन बिहार में नुकसान हो सकता है। बिहार में 40 लोकसभा की सीटें हैं। हमारे ओपिनियन पोल के मुताबिक एनडीए को 33 सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही हैं। 2019 में एनडीए को बिहार में उनतालीस सीटें मिली थी, सिर्फ एक सीट पर हार हुई थी, लेकिन इस बार छह सीटों का नुकसान हो सकता है, सात सीटों पर हार हो सकती है। इंडिया अलायंस बिहार में सात सीटें जीत सकती है। पिछली बार लालू यादव की आरजेडी का खाता नहीं खुला था, लेकिन इस बार आरजेडी को चार सीटें मिल सकती हैं। गौर करने वाली बात है कि हमारे ओपिनियन पोल के मुताबिक लालू यादव की दोनों बेटियां मीसा भारती और रोहिणी आचार्य चुनाव हार सकती हैं। जहां तक एनडीए का सवाल है, ओपिनियन पोल के मुताबिक बिहार में bjp पिछले चुनाव का प्रदर्शन दोहराएगी, लेकिन इस बार जेडीयू को चार और चिराग पासवान के पार्टी को दो सीटों का नुकसान हो सकता है। इसलिए एनडीए की एनडीए की टैली उनतालीस से घटकर तैंतीस पर आ सकती है। पंजाब को लेकर ओपिनियन पोल के आंकड़े हैरान करने वाले हैं। पंजाब इस बार आम आदमी पार्टी एक बार फिर बड़ी ताकत बनकर उभर सकती है। पंजाब में आम आदमी पार्टी को तेरह में से आठ सीटों पर सफलता मिल सकती है। यहां bjp का प्रदर्शन भी सुधर सकता है। पिछली बार पंजाब में bjp को दो सीटें मिली थी, इस बार bjp अकेले अपने दम पर चुनाव लड़ रही है और उसे तीन सीटें मिल सकती हैं। ज्यादा नुकसान कांग्रेस को होगा। कांग्रेस को पंजाब में सिर्फ एक सीट मिलती दिखाई दे रही है, जबकि सुखबीर बादल के अकाली दल को भी सिर्फ एक सीट पर संतोष करना पड़ सकता है। सबसे चौंकाने वाले आंकड़े तमिलनाडु से आए हैं। bjp तमिलनाडु में अब तक एक भी सीट नहीं जीती है, लेकिन इस बार के ओपिनियन पोल के मुताबिक इस बार तमिलनाडु में एनडीए को छह सीटें मिल सकती हैं। इनमें से चार सीटें bjp को, जबकि उसकी सहयोगी पार्टियों को दो सीटें मिल सकती हैं। तमिलनाडु में उनतालीस सीटों में से डीएमके और कांग्रेस के अलायंस को उनतीस और एआईएडीएमके को चार सीटें मिल सकती हैं। एक और राज्य जहां इस बार bjp चौंका सकती है वो है केरल। इस बार bjp को केरल में तीन सीटें मिलने का अनुमान है। कांग्रेस की अगुवाई वाले यूडीएफ गठबंधन को ग्यारह और लेफ्ट की अगुवाई वाले एलडीएफ गठबंधन को छह सीटें मिल सकती हैं। असल में आजकल जहां भी जाओ लोग पूछते हैं क्या नरेंद्र मोदी चार सौ पार करेंगे। लोग ये तो मानकर बैठे हैं कि मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे। लोग ये भी मानते हैं कि bjp इस बार तीन सौ से ज्यादा सीटें जीत सकती है, लेकिन तीन सौ से ऊपर कितनी सीटें आएंगी इसको लेकर अलग-अलग तरह के दावे हैं।
सबसे इंटरेस्टिंग बात यह कि विरोधी दलों के नेता भी मानते हैं कि 2024 का चुनाव नरेंद्र मोदी बड़े आराम से जीतेंगे, विरोधी दलों का कोई चांस नहीं है। पर उनका जमीर ये मानने को तैयार नहीं है कि मोदी की जीत मोदी की लोकप्रियता के आधार पर होगी। कोई कहता है मोदी ईवीएम में गड़बड़ करके जीतेंगे, कोई कहता है सारे विरोधी दलों के नेताओं को जेल में डालकर जीतेंगे, कोई कहता है कि मोदी इसलिए जीतेंगे क्योंकि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। उनका कहना है कि विरोधी दलों के पास न चुनाव लड़ने के लिए पैसा है और न ही संवैधानिक संस्थाएं उनके साथ हैं। और यह सब कहने के बाद विरोधी दलों के नेता पूछते हैं कि मोदी को 400 सीटें क्यों चाहिए, और जवाब भी दे देते हैं कि मोदी लोकतंत्र को खत्म करना चाहते हैं। वो कहते हैं मोदी 400 सीटें जीतकर संविधान को बदलना चाहते हैं। आज नरेंद्र मोदी ने इन आरोपों का करारा जवाब दिया। आज मोदी ने कहा कि अब हार की हताशा में डूबे लोग देश में भ्रम फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, लोगों को डराने का षड्यंत्र कर रहे हैं, अफवाहें फैला रहे हैं कि मोदी आया तो संविधान खत्म कर देगा। bjp बाबा साहब अंबेडकर के संविधान को खत्म करना चाहती है। मोदी ने आज चार पब्लिक मीटिंग्स की, दो बिहार में, दो बंगाल में। पूर्णिया में मोदी ने कहा उनकी सरकार ने तो संविधान को सर्वोपरि रखा है। इस साल संविधान लागू होने के 75 साल पूरे हो रहे हैं। सरकार ने जैसे आजादी का अमृत महोत्सव बनाया, उसी तरह संविधान लागू होने का उत्सव भी मनाएगी। मोदी ने कहा जो लोग संविधान को खत्म करने की अफवाह फैला रहे हैं, हकीकत तो यह है कि बाबा साहब अंबेडकर का अपमान उन्हीं पार्टियों ने किया, उन्हीं पार्टियों ने इमरजेंसी लगाकर संविधान को सस्पेंड किया था। मोदी ने कहा उनके लिए तो संविधान सबसे ऊपर है, उन्होंने संविधान को देश के हर घर, हर परिवार तक ले जाने का संकल्प लिया है।
हमारी ही सरकार ने देश में संविधान दिवस मनाने की शुरुआत की और ये वर्ष तो बहुत विशेष है। इस साल संविधान के 75 वर्ष की शुरुआत हो रही है। हमने तय किया है हम देश के कोने-कोने में बाबा साहब के संविधान की भावना को लेकर जाएंगे। देश की युवा पीढ़ी को देश की गौरवशाली संविधान के निर्माण की प्रक्रिया, उसके अध्याय, उसका महत्व बताएंगे। लेकिन दूसरी तरफ वो लोग हैं जिन्होंने आपातकाल में संविधान को रद्द करने, संविधान को बंधक बनाने और संविधान को तोड़ने मरोड़ने का काम किया था। हमें याद रखना है, जो लोग सत्ता और सरकार को एक परिवार की मुट्ठी में रखना चाहते हैं। संविधान उनकी आंखों में हमेशा खटकता है, इसलिए अब ये लोग संवैधानिक व्यवस्था से हुए चुनाव के नतीजों को अस्वीकार करने की धमकी देने लगे हैं। लेकिन इनके मंसूबे कामयाब न हो। संविधान दलित, पिछड़ा, आदिवासी की ताकत बना रहे, इसके लिए हमें एकजुट होकर साथ खड़े रहना है।
इससे पहले बिहार के गया में भी मोदी ने इसी मुद्दे पर बात की। प्रधानमंत्री ने कहा, पिछले 30 साल में bjp केंद्र से लेकर कई राज्यों में सत्ता में रही, लेकिन bjp ने संविधान पर कभी आंच नहीं आने दी। मोदी ने कहा कि विपक्ष के लिए संविधान राजनीति का हथकंडा है, लेकिन उनके लिए संविधान विकसित भारत बनाने का मार्गदर्शक है। मोदी ने कहा, वो तो क्या, खुद बाबा साहब अंबेडकर भी अब संविधान को नहीं बदल सकते।
इनको पता होना चाहिए, ये जो संविधान सभा थी, डॉक्टर राजेंद्र बाबू नेतृत्व करते थे, बाबा साहब आंबेडकर का दिल, दिमाग और कलम उसको शब्दों में डाल रहा था। और जो लोग सनातन को गाली देते हैं ना, वो भी कान खोल करके सुन लो, ये जो संविधान इतना महान बना है, ये जो संविधान हमें देश को आगे ले जाने की ताकत देता है, इस संविधान को बनाने के लिए जो संविधान सभा थी उसमें 80-90% से भी ज्यादा, 80-90% से भी ज्यादा सबके सब सनातनी थे और उन सनातनियों ने इतना उत्तम संविधान बनाने में बाबा साहब आंबेडकर का साथ दिया है। जो लोग संविधान को राजनीतिक हथियार के नाते उपयोग करना चाहते हैं, वे जरा कान खोल करके सुन लें। पहले कहते रहते थे कि लोग पुराणपंथी है, ये प्रगतिशील लोग नहीं है। हमने दिखा दिया चंद्रयान पर जाने की ताकत किसमें है।
वैसे ही अब वो पिछले 25-30 साल से एक पुरानी रिकॉर्ड घुमा रहे हैं। जब भी bjp आगे बढ़ती है तो संविधान का राजनीतिक शस्त्र के लिए उपयोग करते हैं और झूठ फैलाते हैं, संविधान बदल देंगे, संविधान बदल देंगे। भाइयों बहनों, लिख के रखिए, मोदी तो क्या, bjp तो क्या, स्वयं बाबा साहब आंबेडकर भी इस संविधान को नहीं बदल सकते हैं। संविधान हमारे जीवन को, हमारे संस्कारों को, हमारी भावनाओं को नई ताकत देने वाला संविधान वो ताकत है जिसको हमें दिलों तक पहुंचाना है। आपके लिए संविधान राजनीति का हथकंडा होगा, हमारे लिए संविधान श्रद्धा का केंद्र है, हमारे लिए संविधान आस्था का केंद्र है, हमारे लिए संविधान आने वाले 2047 के सपनों को पूरा करने का हमारा मार्गदर्शक है।
आप सोच रहे होंगे आखिर संवैधानिक तरीके से चुनी गई सरकार संविधान को खत्म क्यों करेगी? नरेंद्र मोदी को संविधान की रक्षा का वचन इस अंदाज में क्यों देना पड़ रहा है? असल में जब से मोदी ने 400 पार का नारा दिया है, उसके बाद से ही विरोधी दलों के ज्यादातर नेताओं ने ये नैरेटिव बनाने की कोशिश शुरू कर दी है कि अगर नरेंद्र मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री बने तो देश में लोकतंत्र खत्म हो जाएगा, इसके बाद देश में चुनाव नहीं होंगे। मोदी को अगर 400 से ज्यादा का बहुमत मिल गया तो मोदी संविधान को बदल देंगे। राहुल गांधी, तेजस्वी यादव, अखिलेश यादव, ममता बनर्जी से लेकर असदुद्दीन ओवैसी तक सारे नेता अपनी रैलियों में यही बात बार-बार कहते हैं। आज औरंगाबाद की पब्लिक मीटिंग में ओवैसी ने कहा कि bjp सत्ता में वापस आई तो कॉन्स्टिट्यूशन बदल सकती है। ओवैसी ने कहा मोदी बार-बार चार जातियों की बात इसलिए करते हैं क्योंकि संविधान को बदलकर वो आरक्षण को खत्म करना चाहते हैं।
याद रखिए, bjp संविधान को तब्दील कर सकती है। अगर दोबारा इख्तदार सत्ता में आएगी तो संविधान को बदलेंगे। मैं हमारे दलित भाइयों से कह रहा हूं, उन तमाम भारत के बाइज्जत लोगों से कह रहा हूं जो इस संविधान को इस देश की सबसे बड़ी ताकत और कुव्वत मानते हैं। bjp संविधान बदल सकती है। ये बार बार मोदी जी बोलते चार कास्ट चार कास्ट, याद रखो इसके पीछे बात है, राज है। तो इसलिए संविधान को बचाना है।
आज उद्धव ठाकरे ने भी कहा, अगर मगर की कोई बात है ही नहीं, अगर bjp तीसरी बार पावर में आई तो मोदी संविधान बदलेंगे। उद्धव ठाकरे ने कहा, अब सब कुछ सामने आ चुका है, bjp के कई बड़े नेता इसके लिए माहौल बना रहे हैं कि bjp को 400 सीटें दो तो संविधान बदल देंगे।
ये अगर मगर की बात क्यों दिखाई तो दे रहा है, साफ दिखाई दे रहा है। उनके कुछ मंत्री, जैसे कर्नाटक के एक भूतपूर्व मंत्री हेगड़े, उन्होंने कहा कि संविधान बदलना है इसलिए हमें 400 पार करना है। राजस्थान से एक उनकी महिला शायद मंत्री है या विधायक है या सांसद है, उन्होंने भी कहा कि हमें संविधान बदलना है, बदली करना है। तो ये अगर मगर की बात नहीं, अब इनके सब जो दाव है वो दिखाई दे रहे हैं।
समाजवादी पार्टी के महासचिव रामगोपाल यादव ने भी आज कहा कि देश में जो कुछ हो रहा है वो लोकतंत्र खत्म होने का इशारा है। रामगोपाल ने कहा कि bjp गरीबों को मुफ्त राशन इसलिए बांट रही है कि वो सरकार से सवाल न पूछ सकें, वो संविधान बदलें, आरक्षण खत्म करें, लेकिन लोग इस डर से कहीं राशन न बंद हो जाए, चुप रह जाएं, इसीलिए मुफ्त राशन की आदत लोगों को डाली जा रही है।
चार सौ पाँच जो जुमले जो गारंटी में बदल गए हैं वो वैसी बात समझिए। गुरु गोलपल गोलवलकर की एक किताब है बंच ऑफ थॉट्स, उन्होंने अपनी उस पुस्तक में एक जगह लिखा है कि अगर सत्ता में काबिज रहना है तो देश की जनता को कंगाल बना दीजिए ताकि वो आपके सामने हाथ पसारे खड़ी रहे। उसी नीति पर ये चल रहे हैं। देश की 80% से ज्यादा जनता बिलो पॉवर्टी लाइन चली गई है। वो कभी अपना हक न मांगे, वो ये न कहे कि संविधान में क्यों वो हटाने की कोशिश कर रहे, वो ये न कहे क्यों आरक्षण खत्म कर रहे हो, उसे केवल खाने के लिए कुछ मिलता रहे, हाथ पसारे रहे पहली तारीख को। इस तरह की स्थिति इस देश की करने जा रहे हैं। लेकिन समय रहते देश का गरीब से लेके अमीर तक सब चेत गया है और 24 में मोदी जी को हटा देगा।
रामगोपाल का लॉजिक भी कमाल का है। राहुल गांधी आजकल केरल में है, वो वायनाड से लेकर कोझिकोड तक अपनी हर सभा में, हर शो, रोड शो में यही कह रहे हैं कि bjp और आरएसएस संविधान को खत्म करने की फिराक में है। कांग्रेस और उसके सहयोगी दल इस बार संविधान को बचाने की लड़ाई लड़ रहे हैं।
The RSS and the BJP are trying to destroy India's constitution and change India's constitution. And the UDF, the Congress Party and the India Alliance is trying to save the constitution of India. Mr. Narendra Modi is the instrument of five or six of India's biggest, richest business people.
तेजस्वी यादव ने भी इसी मुद्दे की बात की, लेकिन अंदाज अलग था। मोदी की रैली के बाद तेजस्वी ने कहा, अगर वाकई में मोदी संविधान नहीं बदलना चाहते, मोदी को अगर संविधान की इतनी ही चिंता है तो उन नेताओं पर एक्शन क्यों नहीं लेते जो संविधान बदलने की बात कह रहे हैं।
हम इतना जानते हैं कि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी का संविधान जो है देश का सबसे पवित्र किताब है और उस पवित्र किताब को खत्म करने के लिए भाजपा के सभी प्रत्याशी खुलेआम बोल रहे हैं कि संविधान को खत्म किया जाएगा जब मोदी जी को प्रचंड बहुमत मिलेगा। इस पे मोदी जी क्यों नहीं बोल रहे, क्यों नहीं कार्रवाई कर रहे?
इस मुद्दे पर सबसे ज्यादा एग्रेसिव अंदाज में बोले कांग्रेस के प्रवक्ता पवन खेड़ा। पवन खेड़ा ने कहा, bjp चुनाव जीती तो देश का लोकतंत्र खत्म हो जाएगा, हमारे देश का हाल रूस जैसा हो जाएगा, bjp संविधान बदल देगी, लोगों से बोलने, सवाल पूछने की आजादी छीन ली जाएगी, विपक्ष के नेताओं को जेल में डाल दिया जाएगा।
ये चुनाव इस देश के इतिहास में हमें लगता है कि सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इलेक्शन है। ऐसा क्यों? क्योंकि लोगों के मन में एक डर है कि अगर इस चुनाव में फिर से भारतीय जनता पार्टी जीत जाती है तो शायद उसके बाद कभी चुनाव नहीं होंगे, डेमोक्रेसी खत्म कर देंगे या फिर रशिया जैसी डेमोक्रेसी आ जाएगी जो कि है ही नहीं एक तरह से। कॉन्स्टिट्यूशन पे अटैक होगा, कॉन्स्टिट्यूशन को खत्म कर देंगे, ये खुद बोलते हैं, कई बार इनके नेता रोज बोलते हैं। अगर ये बार फिर वो जीत गए तो आप समझ लीजिए कि आप लोग सवाल नहीं पूछ पाएंगे, हम लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर पाएंगे, हमें शायद जेलों में डाल दिया जाएगा जैसा कि शुरू कर चुके हैं। इसलिए ये बहुत खतरनाक दौर से हमारा देश गुजर रहा है, इसलिए हम इतने परेशान हैं, इसलिए बार-बार बोल रहे हैं साहब बचा लो, लोकतंत्र को बचा लो, संविधान को बचा लो, बाबा साहब अंबेडकर का संविधान है। हर तीसरे दिन कोई इनका नेता बोल देता है 400 सीट चाहिए, संविधान बदल देंगे।
इस मुद्दे पर सबसे हैरान करने वाला बयान झारखंड से आया। जेएमएम के नेता प्रोफेसर नजरुल इस्लाम ने कहा कि चुनाव में मोदी को अगर 400 सीटें मिल गई तो संविधान बदल देंगे, इसलिए इस बार मोदी को 400 सीटें देने के बजाय जमीन के 400 फीट नीचे गाड़ दिया जाए। bjp ने इसकी शिकायत चुनाव आयोग से की है और नजरुल इस्लाम के खिलाफ एक्शन की मांग भी की है।
नरेंद्र मोदी की आत्मा में धीरे धीरे अब हिटलर बस रहा है। हिटलर जो है उसकी आत्मा में बस रहा है और चाहता है कि इस देश के संविधान को खत्म कर दिया जाए। और उसने उसने नारा दिया है, अभी चूंकि लोकसभा का चुनाव हमारे सर पर है, उसने नारा दिया कि हम 400 के पार जाएंगे। मैं आज आप लोगों से कहना चाहता हूं कि 400 के 400 सीट नहीं, 400 फीट के अंदर नरेंद्र मोदी को गाड़ दिया जाएगा।
आप अगर विरोधी दलों के नेताओं के बयानों को देखेंगे तो सब के सब एक स्वर से यही बोल रहे हैं कि मोदी संविधान को बदल देंगे, लोकतंत्र को खत्म कर देंगे। ये एक तरह का सस्टेन्ड कैंपेन है। इसीलिए मोदी ने आज अपनी हर पब्लिक मीटिंग में कहा उनके लिए संविधान सबसे ऊपर है, लोकतंत्र के लिए उनके मन में अपार श्रद्धा है, इनको बदलने और खत्म करने का उनका कोई इरादा नहीं है। लेकिन मोदी के कहने से यह कैंपेन खत्म नहीं हो जाएगा। यह बात तो विरोधी दलों के नेता भी जानते हैं कि हमारे देश की जनता लोकतंत्र को, अभिव्यक्ति की आजादी को कितना प्यार करती है। एक बार इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लगाकर लोकतंत्र का गला घोटा था, जनता ने उन्हें सत्ता से बाहर कर दिया। अब कोई नेता लोकतंत्र को खत्म करने की हिम्मत कभी नहीं कर सकता। जहां तक मोदी का सवाल है, मोदी को तो ये लोकतंत्र, चुनाव की ये व्यवस्था, ये संविधान सबसे ज्यादा सूट करता है। मोदी ने इसी सिस्टम में तीन-तीन बार गुजरात का चुनाव जीता, मुख्यमंत्री रहे। इसी लोकतांत्रिक व्यवस्था में मोदी दो-दो बार लोकसभा का चुनाव जीत चुके हैं, पूर्ण बहुमत की सरकार उन्होंने बनाई है, तीसरी बार उनकी जीत पक्की मानी जा रही है। मोदी को इसमें बदलाव की क्या जरूरत है? बदलाव तो वो लोग करना चाहेंगे जो इस लोकतांत्रिक व्यवस्था में बार-बार चुनाव हार रहे हैं। बदलाव तो वो चाहेंगे जिनके जीतने का चांस मोदी ने खत्म कर दिया है। इसीलिए यह कहावत है, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। मोदी विरोधी मोर्चे के नेता आजकल एक और कैंपेन कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि मोदी ईवीएम की वजह से जीतते हैं और आज ये सवाल सुप्रीम कोर्ट में उठा। ईवीएम पर सवाल उठाने वालों से सुप्रीम कोर्ट ने पूछा, क्या वो दोबारा बैलेट पेपर वाले उस युग में लौटना चाहते हैं जब बैलेट बॉक्स लूटे जाते थे, जब चुनाव में बड़े पैमाने पर धांधली होती थी? असल में सुप्रीम कोर्ट ईवीएम में डाले जाने वाले सभी वोटों के लिए वीवीपैट को कंपलसरी बनाने की पिटीशन पर विचार कर रहा था।
आज जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दीपंकर दत्ता की बेंच ने सुनवाई की। सुनवाई के दौरान सीनियर एडवोकेट प्रशांत भूषण ने कहा, देश के ज्यादातर लोगों को ईवीएम से वोटिंग पर यकीन नहीं है और कोर्ट हर वोट की तस्दीक के लिए voter verifiable paper audit trail यानी वीवीपैट का आदेश दे, जिसमें वोट डालने के बाद एक पर्ची निकलती है जिससे वोटर यह मिलान कर सकता है कि उसने जिस पार्टी को वोट दिया उसी को मिला या नहीं। फिलहाल सुप्रीम कोर्ट के आदेश के मुताबिक हर असेंबली सेक्शन की पाँच वोटिंग मशीनों के वोट का मिलान वीवीपैट से होता है। यह सैंपल के आधार पर किया जाता है। आज पिटिशनर्स ने कहा कि जर्मनी जैसे देशों में आज भी बैलेट पेपर से वोट डाले जाते हैं। इस पर जस्टिस दीपंकर दत्ता ने कहा कि जर्मनी की आबादी तो उनके होम स्टेट बंगाल से भी कम है, लेकिन भारत में अट्ठानवे करोड़ वोटर हैं। चुनाव आयोग की तरफ से कहा गया अगर हर वोट का वीवीपैट से मिलान किया जाएगा तो काउंटिंग में कम से कम बारह दिन का वक्त लगेगा। तब प्रशांत भूषण ने कहा कि ईवीएम पर देश को भरोसा नहीं है, ऐसे में पुरानी व्यवस्था ही लागू की जाए। इस पर जस्टिस संजीव खन्ना ने कहा, हम सब ने वो दौर भी देखा था जब बैलेट पेपर से चुनाव होते थे और क्या-क्या धांधलियाँ होती थी। क्या पिटिशनर उस दौर की बात कर रहे हैं? क्या वो उस दौर में लौटना चाहते हैं? तब पिटिशनर्स की तरफ से प्रशांत भूषण ने गुहार लगाई, अगर कोर्ट हर वोट का वीवीपैट से मिलान हो तो लोगों की शंकाएँ दूर हो जाएगी। इस पर अदालत ने कहा पहले ये देखना होगा कि ईवीएम ठीक से काम कर रही है या नहीं, कितनी बार ईवीएम की काउंटिंग पर सवाल उठे हैं और दोबारा गिनती में कितनी बार गड़बड़ियाँ मिली हैं। अब चुनाव आयोग ये आंकड़ा, ये फिगर्स सुप्रीम कोर्ट को देगा। मामले की अगली सुनवाई अठारह अप्रैल यानी गुरुवार को होगी, जबकि पहले राउंड की वोटिंग उन्नीस अप्रैल को होनी है। इस विषय पर कांग्रेस के नेता दिग्विजय सिंह ने कहा वो तो अभी भी यही कहते हैं कि चुनाव बैलेट पेपर से होना चाहिए, लेकिन चुनाव आयोग इसके लिए तैयार नहीं तो वो क्या कर सकते हैं। दिग्विजय सिंह ने कहा वो नरेंद्र मोदी से पहले से चुनाव लड़ रहे हैं, इसलिए उन्हें यह सिस्टम मोदी से ज्यादा पता है।
मैं चाहता था मतदान बैलेट पेपर से हो, क्योंकि मुझे ईवीएम पर भरोसा नहीं है। लेकिन जब मुझे पता पड़ा कि माननीय चुनाव आयोग अगर तीन सौ चौरासी से ज्यादा भी होंगे तो वो एक कंट्रोल यूनिट और लगा के 24 और लगा देंगे, नागनी की तीन सौ चौरासी और फॉर्म भी भर दो तो वो ईवीएम से चुनाव कराएँगे। तो फिर इस बात पर जब जानकारी मिली तो मैंने पुनर्विचार किया और फिर कहा कि चलिए अब ईवीएम से संघर्ष करेंगे। नरेंद्र मोदी जी ने पहला चुनाव लड़ा 2002 में। मैं चुनाव उन्नीस सौ सतहत्तर से लड़ रहा हूं। मैं जानता हूं क्या है क्या नहीं है।
कांग्रेस ईवीएम पर सवाल तो पिछले पाँच साल से उठा रही है। इस चुनाव से पहले दिग्विजय ने ईवीएम का मुद्दा उठाया था, फिर कांग्रेस का डेलीगेशन चुनाव आयोग से मिला, इसके बाद सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल किया गया। यह सब चुनावी रणनीति का हिस्सा है। असल में ईवीएम का विरोध करने वाले एंटी मोदी मोर्चे के नेता जानते हैं कि अट्ठारहवें करोड़ वोट का वीवीपैट की पर्ची से मैनुअली मिलान करना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होगा, और अगर ऐसा करने की कोशिश की गई तो कम से कम इस चुनाव में तो ये संभव नहीं है, क्योंकि चुनाव की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। 19 अप्रैल को वोटिंग होनी है, इतने कम वक्त में कुछ नहीं हो पाएगा। लेकिन चूंकि माहौल बनाना है इसलिए अभी से ईवीएम का मुद्दा उठाओ, वीवीपैट की पर्चियों से मिलान की मांग करो, जिससे नतीजे आने के बाद ये कहा जा सके कि हम इसलिए हारे क्योंकि ईवीएम में गड़बड़ हुई। जो कहना है उसका ग्राउंड अभी से तैयार किया जाए। इसीलिए नरेंद्र मोदी ने कहा कि यह सब हार के बहाने खोजने की कवायद है और कुछ नहीं। मोदी और विरोधी दलों के नेताओं में यही एक बड़ा फर्क है। विरोधी दलों के नेता वो मुद्दे उठाते हैं जिनसे जनता को फर्क नहीं पड़ता, और मोदी विरोधियों की वो नस दबाते हैं जहां दर्द सबसे ज्यादा होता है। आज बिहार और बंगाल की रैलियों में मोदी ने यही किया। परिवारवाद और करप्शन के इशू पर विरोधियों से जवाब मांगा और उनके पास कोई जवाब नहीं है। यह मसला बिहार, बंगाल से लेकर यूपी तक विरोधी दलों को परेशान करता है। इसीलिए आज मोदी ने पूर्णिया की रैली में परिवारवाद की बात की। मोदी ने कहा, लालू को अपने परिवार के आगे पीछे कुछ नहीं दिखता, उनकी नजर में परिवार का विकास ही बिहार का विकास है।
एक समय था जब केंद्र की सरकारें बिहार को पिछड़ा कहकर पीछा छुड़ा लेती थी। वो लोग हैं जिन्होंने आपातकाल में संविधान को रद्द करने, संविधान को बंधक बनाने और संविधान को तोड़ने मरोड़ने का काम किया था। हमें याद रखना है, जो लोग सत्ता और सरकार को एक परिवार की मुट्ठी में रखना चाहते हैं, संविधान उनकी आंखों में हमेशा खटकता है। इसलिए अब ये लोग संवैधानिक व्यवस्था से हुए चुनाव के नतीजों को अस्वीकार करने की धमकी देने लगे हैं।
लेकिन इनके मंसूबे कामयाब न हो। संविधान दलित, पिछड़ा, आदिवासी की ताकत बना रहे, इसके लिए हमें एकजुट होकर साथ खड़े रहना है।
मोदी का तीर निशाने पर लगा। लालू की बेटी मीसा भारती और तेजस्वी यादव दोनों ने तुरंत जवाब दिया। मीसा ने कहा, मोदी अगर मुद्दों की बात क्यों नहीं करते? उन्होंने जो वादे किए हैं उनका जवाब क्यों नहीं देते? मोदी सिर्फ दूसरों के परिवारों पर अटैक करके जनता का ध्यान भटकाना चाहते हैं।
कुछ भाषण में कुछ भी नहीं था। कितना, एक मिनट का था कि आधे मिनट का भाषण था प्रधानमंत्री जी का? आधा घंटा खाली मेरे परिवार के बारे में बोले। रोजगार की बात क्यों नहीं कर रहे हैं प्रधानमंत्री जी? किसानों की एमएसपी की बात क्यों नहीं कर रहे हैं? आय दुगनी करने की बात क्यों नहीं कर रहे हैं? महंगाई कम करने की बात क्यों नहीं कर रहे हैं? तो ये सब बात क्यों नहीं कर रहे हैं? आप परिवार पे किस लिए बोल रहे हैं? मांझी जी किसके परिवार के हैं? परिवारवाद पे क्यों बोल रहे हैं प्रधानमंत्री जी? परिवारवाद से किसी देश का मतलब किस नौजवान को रोजगार मिल जाएगा इस पे बोलने से? किस किसान की आय दुगनी हो जाएगी? क्या कहना चाह रहे हैं प्रधानमंत्री जी? अब इस देश का दुर्भाग्य है कि अकेले मोदी जी के चेहरे पे देखिए आप, मतलब मतलब तो उम्मीदवार की कोई हैसियत नहीं है, उम्मीदवार का कोई नाम नहीं है, उम्मीदवार का कोई काम नहीं देखेगा। काम पड़ेगा तो मोदी जी को थोड़े ना हो जाएगा जनता ढूंढने। क्षेत्र में जो स्थानीय जो एमपी हैं, एमएलए हैं, उन्हीं को ढूंढेगी ना जनता। प्रधानमंत्री जी तो अपने क्षेत्र नहीं जाते हैं, तो बिहार कैसे आएंगे प्रधानमंत्री? बिहार आते हैं सिर्फ चुनाव के समय भाषण देने आते हैं, और वो भी मतलब पुराना वादा नहीं पूरा करते हैं, और अभी तो कोई चर्चा ही नहीं करते, उन वादों की तो कोई चर्चा ही नहीं करते हैं।
इसके बाद तेजस्वी ने कहा, मोदी परिवारवाद का इल्जाम लगाते हैं, लेकिन बिहार की जिन सीटों पर पहले राउंड में वोटिंग होनी है उन सब में एनडीए ने परिवारवादी कैंडिडेट उतारे हैं। तेजस्वी ने पूछा, ये परिवारवाद नहीं तो क्या है?
खाली बोलता है ऊपर देख के वोट करो। मोदी जी गरीब के नीचे देखबे नहीं करते तो ऊपर देख के वोट करो। बताओ मोदी जी गरीब के देखते हैं, नीचे देखते हैं? परिवारवाद है। नवादा में भी जो लड़ा रहे हैं वो भी विवेक ठाकुर सीपी ठाकुर के बेटा है, वो परिवार वाला है। और खाली बोलते हैं परिवारवाद से आजादी है। अरे अपने घर से शुरुआत करो ना मोदी जी, फिर हमारे बारे में बात करना है। दो एफिडेविट लिख के कि किसी परिवार वाला के साथ, मांझी जी के साथ गठबंधन, उनका बेटा भी था एमएलसी और उनकी समाधान एमएलए, क्या हम बताएं।
सब लोग इधर परिवार वाला, उधर परिवार वाला, गया में परिवार वाला, और उधर सुशील कुमार वो भी परिवार वाला, चारों फेज, पहला फेज में चारों जगह चुनाव है, सब परिवार वाला का टिकट दिया। अब बोलते हैं कि परिवारवाद खत्म करो, भ्रष्टाचार के बारे में बोलते हैं। लालू जी नब्बे हजार करोड़ का मुनाफा दिए, कोई दिया आज तक रेलवे में? सारा कूली के परमानेंट कर दिए पूरा भारत भर में। कुल्हड़ में चाय चलाते थे ताकि कहार भाई लोग का घर चलता रहे। क्या क्या काम नहीं किए। अरे जो है ये लोग खाली जुमला, सीबीआई ईडी इनकम टैक्स लगवा देगा, इसलिए ये लोग के चक्कर में नहीं पड़े के बाद। अब समय कम है, चुपचाप चुपचाप चुपचाप।
वैसे परिवारवाद का सबसे बड़ा नजारा आज उत्तर प्रदेश में दिखाई दिया। मौका था मैनपुरी सीट से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार डिंपल यादव के नॉमिनेशन का। डिंपल का पर्चा भरवाने के लिए मुलायम सिंह यादव का पूरा खानदान मौजूद था। अखिलेश यादव के अलावा चाचा राम गोपाल यादव, चाचा शिवपाल यादव और भाई धर्मेंद्र यादव समेत परिवार के तमाम सदस्य मौजूद थे। क्योंकि अखिलेश यादव कह चुके हैं कि इस बार परिवार के लोग को टिकट देने में उन्होंने रिकॉर्ड तोड़ दिया, इसीलिए आज योगी आदित्यनाथ ने अपनी पब्लिक मीटिंग्स में कहा, bjp का नारा है नेशन फर्स्ट और समाजवादी पार्टी का नारा है फैमिली फर्स्ट, और जनता अच्छी तरह जानती है किसका चुनाव करना है। योगी की ये बात अखिलेश यादव को बुरी लग गई। उन्होंने कहा, जो लोग नेशन फर्स्ट की बात कर रहे हैं वो तो अमेरिका की नकल कर रहे हैं। वो लोग उनके परिवार की चिंता करें, बस सड़कों से जानवर हटा दें, फिर बाकी विकास के दावे करें। राम गोपाल तो योगी और मोदी के हमलों से इतने नाराज हो गए, उन्होंने यहां तक कह दिया कि योगी मोदी के बच्चे नहीं हैं, इन दोनों का परिवार नहीं है, तो इसमें उनका क्या कसूर। योगी मोदी का परिवार नहीं है, इसलिए वो क्या जाने परिवार होता क्या है। परिवारवाद एक ऐसा इशू है जिसका विरोधी दलों के नेताओं के पास कोई जवाब नहीं है। लालू यादव, उनकी पत्नी, उनके दो बेटे, उनकी दो बेटियां, सब या तो चुनाव लड़ रहे हैं या कैंपेन कर रहे हैं। राजनीति में अखिलेश यादव, उनकी वाइफ, उनके चाचा, उनका भतीजा, उनके भाई, सब चुनाव के मैदान में हैं। सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी तीनों एक्टिव पॉलिटिक्स में हैं। चौथे मेंबर रॉबर्ट वाड्रा बड़ी बेताबी से अपना इंतजार कर रहे हैं। स्टालिन, पवार, ठाकरे, ये सब परिवार भी राजनीति में है। चुनाव के मैदान में या तो लड़ रहे हैं या चुनाव लड़वा रहे हैं। इसीलिए इस मुद्दे पर वो क्या बोल सकते हैं। वैसे आज परिवारवाद की एंट्री आम आदमी पार्टी में भी हो गई। आज अरविंद केजरीवाल की वाइफ सुनीता केजरीवाल की आम आदमी पार्टी में ऑफिशियल एंट्री दिखाई दी। आम आदमी पार्टी ने अपने स्टार कैंपेनर्स की जो लिस्ट जारी की है उसमें केजरीवाल के बाद दूसरे नंबर पर सुनीता केजरीवाल का नाम है।
दिल्ली सरकार में मंत्री गोपाल राय ने कहा, चूँकि केजरीवाल जेल में है, इसलिए उनका संदेश सुनीता केजरीवाल देश भर में लेकर जाएँगी। आम आदमी पार्टी के इस लिस्ट में अरविंद केजरीवाल, मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन का नाम भी है। ये तीनों फिलहाल जेल में हैं। जिस दिन केजरीवाल की गिरफ्तारी हुई थी, उसी दिन मैंने कहा था कि अब सुनीता केजरीवाल की राजनीति में एंट्री होगी, वो कैंपेन की कमान संभालेंगी। और आज आम आदमी पार्टी ने कैंपेनर्स की लिस्ट में उनका नाम केजरीवाल के बाद रखा। लेकिन आपके मन में यह सवाल उठ सकता है कि केजरीवाल, मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन के नाम स्टार कैंपेनर्स की लिस्ट में क्यों रखे गए? ये तीनों तो जेल में हैं। तो इसकी दो वजह हैं। एक तो चुनावी सभाओं में आम आदमी पार्टी के नेता यही कहेंगे कि bjp ने केजरीवाल को गिरफ्तार करके कैंपेन से दूर कर दिया, इसलिए वो नहीं आ पाए। सुनीता केजरीवाल अपने पति अरविंद केजरीवाल का मैसेज लाई है, इससे सिंपैथी मिल सकती है। और दूसरी वजह यह कि जब कोर्ट में इन नेताओं की बेल पिटीशन पर सुनवाई होगी तो तर्क दिया जाएगा कि चुनाव का वक्त है, ये तीनों नेता पार्टी के स्टार कैंपेनर हैं, इसलिए उन्हें बेल दी जाए। परिवार का सवाल पश्चिम बंगाल में भी उठा। मोदी ने बंगाल में ममता के परिवारवाद की बात की। आज नरेंद्र मोदी ने बंगाल में जाकर दो जगह पब्लिक मीटिंग्स की। पहली रैली बालूरघाट में हुई और दूसरी रायगंज में। और दोनों रैलियों में मोदी ने करप्शन का इशू उठाया, टोलेबाज टैक्स की बात की और ममता पर तुष्टीकरण का, अपीजमेंट का इल्जाम लगाया। मोदी ने रामनवमी के जुलूस पर पत्थरबाजी की घटनाओं का जिक्र किया, दुर्गा पूजा के वक्त मूर्ति विसर्जन पर पाबंदी की याद दिलाई। और इसके बाद मोदी ने कहा कल रामनवमी है और ममता ने इस बार भी रामनवमी मनाने पर रोक लगाने की कोशिश की, लेकिन कामयाब नहीं हो पाई।
आज महाअष्टमी का पर्व है और कल पूरा देश रामनवमी मनाने जा रहा है। और ये बार ये रामनवमी भी खास है, ये नवरात्रि भी खास है और ये बांग्ला नववर्ष भी खास है। ये पहली रामनवमी है जब अयोध्या में भव्य राम मंदिर में राम लला विराजमान हो चुके हैं।
मुझे पता है टीएमसी ने हमेशा की तरह यहां रामनवमी उत्सव को रोकने की पूरी कोशिश की, सारे षड्यंत्र किए, लेकिन जीत सत्य की ही होती है। इसलिए कोर्ट से अनुमति मिल गई है और कल पूरी श्रद्धा और भक्ति के साथ रामनवमी की शोभा यात्राएं निकलेगी। आज पूरा बंगाल कह रहा है 4 जून 400 पार, 4 जून।
ममता बनर्जी ने मोदी के इस हमले पर तो आज कुछ नहीं कहा, लेकिन उन्होंने इतना ज़रूर कहा कि रामनवमी मनाने पर कोई पाबंदी नहीं है, लोग जुलूस निकालें, शोभा यात्रा निकालें, लेकिन अगर कहीं दंगा करने की कोशिश हुई तो सख्त एक्शन होगा। और इसके बाद ममता ने कहा अब bjp के नेता लोगों को बताएंगे क्या खाना है, क्या पीना है। ममता ने कहा bjp वाले कहेंगे कि चाय में गौमूत्र पियो, खाने में गोबर मिलाकर उसका स्वाद लो।
খাবেন লিখে দেবে সকালবেলায়, চা খাও, চায়ের সাথে গোমূত্র খাও। আপনি কি খাবেন? লিখে দেবে দুপুরবেলায়, কি খাবে? গোবরের সাথে কিছু মিশিয়ে খাও। সন্ধেবেলায় আপনি কি খাবেন সেটাও ওরা ঠিক করে দেবে। রাত্রিবেলায় আপনি ক ঘন্টা ঘুমোবেন সেটাও ওরা ঠিক করে দেবে।
और इसके बाद ममता ने कहा कि मोदी लोगों का ध्यान भटकाने के लिए तरह-तरह के झूठ बोलते हैं, बेबुनियाद इल्जाम लगाते हैं और खुद भ्रष्ट नेताओं को अपनी पार्टी में शामिल करके उन्हें ईमानदारी का सर्टिफिकेट दे देते हैं।
ইয়াং জেনারেশন, আমি তোমাদের কাছে অ্যাপিল করছি, please save the country from disaster. जो हमारा नौजवान है, अब देश को बचाओ मोदी का हाथ से, अमित शाह के हाथ से, bjp का लुटेरा का हाथ से। আর চোর বললে বলবেন অলি গলি में शोर है, bjp चोर है, अली गली में शोर है, वॉशिंग मशीन में चोर है, अली गली में शोर है, वॉशिंग मशीन में चोर है, सीबीआई का साथ मिले हैं, क्यों? अली गली में bjp का चोर है। ये तो मोदी बोले, चुन चुन के देख लेंगे, चुन चुन के सबको जेल में भर देंगे। যদি আপনি জিততেন তাহলে কি কথা বলতেন?
ममता बनर्जी की प्रॉब्लम अपने मुस्लिम वोट बैंक को इंटैक्ट रखने की है। कई बार वो जय श्री राम के नारे पर नाराजगी दिखाती हैं, कई बार रामनवमी के प्रोसेशन पर रोक लगा देती हैं, ताजिए निकालने के लिए मूर्ति विसर्जन को रोक देती हैं और जब जब ऐसा करती हैं bjp इसका पूरा फायदा उठाती है। क्योंकि कल रामनवमी है, bjp पूरे बंगाल में शोभा यात्रा निकालेगी और ममता की मुश्किल यह है कि वो न तो शोभा यात्रा को रोक सकती हैं और अगर कहीं कोई गड़बड़ी हुई तो उसका इल्जाम भी ममता के सिर पर ही आएगा। इसलिए कल का दिन ममता के लिए कठिन परीक्षा जैसा होगा। वैसे अयोध्या में भव्य राम मंदिर के निर्माण के बाद कल पहली रामनवमी है, इसलिए कल अयोध्या में भगवान श्री राम का जन्मोत्सव भव्य तरीके से मनाया जाएगा। रामलला के माथे पर सूर्य तिलक होगा और इस अवसर पर अयोध्या से इंडिया टीवी की स्पेशल कवरेज आप कल दिन भर देख सकेंगे। सुपरस्टार सलमान खान के घर पर फायरिंग के केस में पुलिस ने गुजरात से दो लड़कों को गिरफ्तार किया है। विकी गुप्ता और सागर पाल को भुज जिले से अरेस्ट किया गया। दोनों बिहार के रहने वाले हैं और पिछले एक महीने से महाराष्ट्र में रह रहे थे। जांच में पता चला कि विकी गुप्ता और सागर पाल ने पनवेल में सलमान के फार्म हाउस से कुछ ही किलोमीटर की दूरी पर एक घर किराए पर लिया था और फार्म हाउस पर सलमान के आने जाने पर नजर रखते थे। दोनों ने मुंबई में सलमान के गैलेक्सी अपार्टमेंट वाले घर की रैकी की थी। पुलिस ने आज दोनों आरोपियों को कोर्ट में पेश किया। अदालत ने दोनों मुलजिमों को 25 अप्रैल तक के लिए पुलिस की कस्टडी में भेज दिया। मुंबई पुलिस की क्राइम ब्रांच के जॉइंट कमिश्नर लक्ष्मी गौतम ने बताया कि पुलिस को सीसीटीवी कैमरों से मिले फुटेज और मुखबिरों की मदद से इन आरोपियों की लोकेशन पता चली। 14 अप्रैल को दोनों लड़के बांद्रा में सलमान के घर गैलेक्सी अपार्टमेंट से कुछ दूरी पर रुके। पहले पैदल जाकर रैकी की, फिर वहीं खड़े होकर इंतजार किया। जब उन्होंने देखा कि सलमान के घर के बाहर कोई नहीं है तो दोनों बाइक से आए और फायरिंग करके भाग गए। पुलिस का कहना है कि फायरिंग करने के बाद इन लोगों ने बाइक को मुंबई में रेलवे ट्रैक के पास छोड़ा, कपड़े बदले और कार से सूरत चले गए। इसके बाद वहां से कच्छ गए। जेसीपी लक्ष्मी गौतम ने बताया कि सलमान के घर पर गोली चलाने के बाद अनमोल बिश्नोई ने फेसबुक पर इसके बारे में लिखा, इसलिए पुलिस को शक है सलमान के घर पर गोली चलाने के पीछे इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी है, अंतर्राष्ट्रीय साजिश है। अब आरोपियों से पूछताछ के बाद इस साजिश की सारी कड़ियां खुल जाएंगी।
हमारे हिसाब से जो दो एक्यूज थे उनके बारे में हमें एक बेसिक इंफॉर्मेशन ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन मिल रही थी। बाद में जैसा कि मैंने कहा ह्यूमन इंटेलिजेंस और टेक्निकल इंटेलिजेंस के आधार पर वो इंफॉर्मेशन और थोड़ी प्रेसाइज हो गई और जो दो आरोपी एक्यूज हमने उसमें पकड़े हैं, एक विक्की गुप्ता है 24 साल का, दूसरा सागर कुमार पाल है 23 साल का। ये दोनों लोग वेस्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं। एज ऑफ नाउ ये दोनों लोगों को हमने पकड़ा है। जो भी पॉसिबल एंगल्स हैं सारे पॉसिबल एंगल से हम लोग इन्वेस्टिगेट करने वाले हैं। अगले दिन या उसी दिन शाम को एक अनमोल बिश्नोई नाम के व्यक्ति ने फेसबुक पर इस घटना से संबंधित लिखा और जो उसने लिखा उसमें एक तरह की धमकी क्लियर कट नजर आती है। उसमें दिखाई दे रहा था कि ये बड़ी कॉन्स्पिरेसी दिखती है, उसके आधार पर कॉन्स्पिरेसी के सेक्शंस ऐड किए गए।
सारी डिटेल्स देखने के बाद ये तो साफ है कि सलमान खान की लाइफ को सीरियस थ्रेट है और ये फिल्म स्टार के लिए ऐसी थ्रेट उनके काम पर असर डालती है, एक्टिंग की संभावनाओं को लिमिटेड कर देती है और पब्लिक शोज में हिस्सा लेना मुश्किल हो जाता है। इसलिए ये चैलेंज ज़्यादा बड़ा है, लेकिन सिर्फ प्यादों को पकड़ने से काम नहीं चलेगा, ज़रूरत है षड्यंत्र करने वालों को गिरफ्त में लेने की।